जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह के दो दिन 7 फरवरी और 8 फरवरी के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए इन दो दिनों में कैसी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति होगी, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपका व्यवसाय कैसा होगा, नौकरी कैसी होगी, प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, आपकी शिक्षा, आपका स्वास्थ्य, सभी के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही बने घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं ये दो दिन आपके लिए कौन से नक्षत्र बन रहे हैं, योग क्या बन रहे हैं और तिथि क्या रहेगी। 7 फरवरी की बात करते हैं। शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है और इस दिन पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा सुबह तक, उसके बाद पुष्य नक्षत्र लग जाएगा और इस दिन प्रीति नाम का योग बन रहा है। ये शुक्रवार का दिन है। चंद्रमा शाम को साढ़े छः बजे तक मिथुन राशि में रहेंगे, उसके बाद कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और जो सूर्य है वो मकर राशि में चल रहे हैं घनिष्ठ नक्षत्र में। 8 फरवरी की बात करते हैं। 8 फरवरी शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, पुष्य नक्षत्र रहेगा जो रात्रि तक 10 बजे तक रहने वाला है। इस दिन आयुष्मान नाम का योग बन रहा है। सूर्य मकर राशि में है और चंद्रमा कर्क राशि में आ चुके हैं। तो ये थी ग्रहों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो एक तो दोस्तों जो 7 फरवरी का दिन है, इस दिन गजकेसरी योग बन रहा है जो बहुत ही शुभ योग माना जाता है। गजकेसरी योग अपने आप में ही मनी फ्लो का काम करता है, यानी ये जो दिन होता है ये आपके पैसे को बढ़ाने वाला दिन होता है, आपके धन में आने वाली रुकावटों को दूर करने का दिन होता है। और 8 फरवरी का दिन पुष्य नक्षत्र है जो बहुत ही शुभ नक्षत्र माना जाता है किसी चीज़ की भी खरीदारी करने के लिए। यानी अगर आपके घर में कोई मांगलिक कार्य है, शादी विवाह का समारोह है, आप कुछ आभूषण खरीदना चाहते हैं या वाहन खरीदना चाहते हैं, तो ये दिन सबसे उत्तम दिन है। पुष्य नक्षत्र में की गई खरीदारी कई गुना लाभ कराती है और आपके लिए बहुत शुभ भी होती है, इसीलिए इस दिन आप खरीदारी कर सकते हैं। और गजकेसरी योग अपने आप में ही एक बहुत ही अच्छा योग माना जाता है। और अब हम जानेंगे ये दिन आपके लिए विस्तार से कि कैसे रहने वाले हैं। तो अगर हम चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा 7 फरवरी को आपके 10वें भाव में और 8 फरवरी को आपके 11वें भाव में होंगे। चंद्रमा की स्थिति अच्छी बनी हुई है, चंद्रमा शुभ स्थिति में है और 8 फरवरी को चंद्रमा स्वराशि हो जाएंगे, यानी अपनी स्वयं राशि कर्क राशि में प्रवेश करेंगे।
इसके अलावा इस दिन से त्रिग्रही योग का निर्माण भी होगा, जो भी आपके लिए कई तरह के फ़ायदे लेकर आएगा। तो ये समय जो होगा, ये आप अपने व्यक्तित्व और अपने रूप को लेकर खुश रहेंगे और खुद को सशक्त महसूस करेंगे। और इसका पूरा श्रेय आपको जाता है। आप अपने व्यक्तित्व को कितना निखार पाते हैं, अपने व्यक्तित्व को, अपने आप को आप कैसे दूसरों के सामने पेश करते हैं। तो ये जो चीज़ होगी, इसे आप ज़ाहिर करेंगे अपने विचारों से, अपनी, आपकी बेहद खुश, आपको बेहद खुशी होगी। और ख़ासकर आप अपने जीवन के खास व्यक्तियों के साथ इस पल को काफ़ी अच्छे से व्यतीत करने वाले हैं। तो अच्छा समय ये है, अच्छे समय की ये शुरुआत है आपके लिए। जो लोग प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, वो इस समय किसी सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो अगर आप सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं तो आप अगर कोई डिसीज़न लेते हैं, नौकरी छोड़ने का डिसीज़न लेते हैं, तो कोई भी बड़ा निर्णय लेने से पहले आपको अच्छे से सोच विचार कर लेना है। उसके बाद ही आपको अपनी ऐसे नौकरी छोड़ने के बारे में विचार करना है, वरना आगे चलकर आपको परेशानी भी आ सकती है। इस समय आपके पास किसी बात को लेकर समर्थन आ सकता है, ख़ास तौर से ये आपकी शादी से जुड़ा हुआ हो सकता है, तो उस तरफ आपको ध्यान देना है। बहुत से लोग आपके प्रयासों के बारे में अच्छा सोचते हैं और कोई विशेष व्यक्ति आपको ये दिखाने के लिए भी उत्सुक करता, कर सकता है कि आपका वो कितना ख्याल रखना है। तो इन चीज़ों की तरफ आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। आपके लिए जो दिन है, दोनों ही दिन बेहतरीन रहने वाले हैं। आपके करियर को एक नई दिशा मिलेगी जो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। आपके कार्यस्थल पर आपकी मान मर्यादा बढ़ेगी और उन्नति के कई अवसर भी देखने को मिलेंगे। आपको अपने सीनियर्स का साथ मिलेगा। इस समय जो प्रेम संबंध में है, वो एक दूसरे को उपहार देकर अपने रिश्तों को और अधिक मजबूत बना सकते हैं। तो ये जो प्रेम संबंध है, ये भी अच्छे रहेंगे। और व्यापार करने वाले लोगों को अचानक से कोई बड़ी डील उनके हाथ लग सकती है, जिससे अच्छे धन लाभ के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। परिवार में भी आपके सुख शांति बनी रहेगी और ये समय होगा कि आप अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करना चाहेंगे तो ये बदलाव आपके लिए फ़ायदेमंद ही साबित होगा। जो लोग कपड़ों का व्यापार करते हैं, उनके लिए ये समय बड़ा लाभदायक रहेगा। जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, उनके लिए भी ये समय बहुत ही लाभदायक रहेगा। आपके सभी काम बनते चले जाएंगे। तो ऐसा कहा जा सकता है कि ये जो दिन है, ये आपके ही दिन है, आप ही के लिए बने हैं। सबकी नज़रें आपके आकर्षक व्यक्तित्व पर होंगी। आपका जो व्यक्तित्व होगा, बड़ा निखरता हुआ व्यक्तित्व होगा, प्रभावशाली व्यक्तित्व होगा। आप सजेंगे, संवरेंगे और लोगों की नज़रों में बड़ा सुंदर आप दिखने वाले हैं।
आप अपनी योग्यताओं, सफलताओं के लिए आपको पहचान मिल सकती है। आपके अपने प्रियजनों के साथ आप वक्त गुजारेंगे और इस अवसर का पूरा लाभ भी आप उठाएंगे। ये दो दिन आप खुद को काफ़ी ऊर्जावान महसूस करेंगे, एनर्जी से भरपूर रहेंगे, जल्दी जल्दी अपने कामों को निपटाएंगे और जल्दी जल्दी कामों को निपटाएंगे तो लोगों की नज़र भी आप पर पड़ेगी। किसी भी परेशानी से लड़ने को आप तैयार होंगे और आप अपने व्यापार में अपनी उत्पादन क्षमता को भी ज़्यादा कर पाएंगे। और ये जो सारी विशेषताएं होंगी ये आपके पॉजिटिव रहने की वजह से होंगी, जो आपको सभी रास्तों की बाधाओं को पार करने में आपकी मदद करेंगी। और इन दिनों में आपका खर्चा भी होगा, हो सकता है दनादन पैसा भी खर्च हो। जितना आप खर्चा करेंगे उसको आपको थोड़ा कंट्रोल ज़रूर करना होगा। तो अगर ज़रूरी चीज़ें हैं तो उन पर तो आप खर्चा कर सकते हैं, लेकिन जो आराम की चीज़ें हैं वो रोकी जा सकती हैं, यानी जो भौतिक सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाली चीज़ें हैं, अगर आपको खर्चा ज़्यादा लग रहा है तो उन चीज़ों पर थोड़ी सी रोक आप लगा सकते हैं, उन पर अपने खर्चे को आप रोक सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। और कुछ चीज़ें हैं जहां आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। रिश्तों को आपके ध्यान की आवश्यकता है, अपने हर रिश्ते पर आपको ध्यान देना है, परिवार से जुड़े हर रिश्ते की गहराई आपको समझनी है। इस समय कोई ऐसा व्यक्ति आपको नज़रअंदाज महसूस करेगा जिसका आपके जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है, और जैसे वो आपका सहकर्मी हो सकता है या आपका कोई कज़न हो सकता है, भाई बहन, तो उन चीज़ों के आपको ध्यान रखना होगा, अपने रिश्तों को आपको संभाल कर रखना है। आप अभी उन चीज़ों के बारे में चिंता कर सकते हैं जिनकी आपकी ज़रूरत नहीं है, तो बेकार की चीज़ें आप ना सोचें, उन चीज़ों के बारे में चिंता करें जो आपके सामने हैं, जो आपकी ज़रूरत की चीज़ें हैं। सेहत के लिहाज से देखा जाए तो ये जो स्थिति है ये आपके लिए सेहत की तरफ से मजबूत नहीं है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं, तो स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखना है, खासतौर से अपने खाने पीने का ध्यान रखना है। पौष्टिक आहार लेंगे तो आपका जो स्वास्थ्य है वो भी अच्छा रहेगा और दो दिनों को अच्छे से आप तभी व्यतीत कर पाएंगे। देखिए इस दिनों, इन दिनों में त्रिग्रही योग भी लिए आपके लिए बन रहा है, जो आपके माता के लिए बहुत अच्छा है। आपकी माता को लाभ भी होगा और माता का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और माता का साथ भी आपको मिलेगा। आपके लिए ये योग सुखों में वृद्धि कराने वाला साबित होगा, आपको भूमि का, भवन का सुख दिलाने वाला साबित होगा। इस समय आप आ, कोई शत्रु आपके सामने निखर कर सामने आ सकता है, तो उससे भी सावधान आपको रहना होगा। जो लोग नौकरी करते हैं उनका अपनी नौकरी में मन लगेगा, वो पूरे मन के साथ अपने काम को करेंगे। कार्यक्षेत्र में आपको अपने सहकर्मियों का साथ मिलेगा, वरिष्ठ अधिकारियों के साथ अच्छे संबंध होंगे और इस दौरान अचानक से कोई पैतृक संपत्ति भी प्राप्त हो सकती है। ये आगे आने वाले पंद्रह दिनों की बात है। ये जो पैंतालीस दिन, ये पैंतालीस दिन आपके लिए किसी पैतृक संपत्ति के द्वार खोल सकता है, अच्छा प्रॉफिट आपको कहीं से दिला सकता है। तो ये समय आपके लिए काफ़ी अनुकूल है। आगे आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अनुकूल बना हुआ है। आपके जीवन में सुख सुविधाओं की प्राप्ति कराने वाला, सुख सुविधाएं बढ़ाने वाला, प्रेम जीवन भी बहुत अच्छा इस समय रहेगा और परिवार वालों का साथ भी मिलेगा। बस स्वास्थ्य संबंधी को तो कुछ उतार चढ़ाव की स्थितियाँ बन सकती हैं, तो उनको आपको ज़रूर ध्यान में रखना होगा। अगर विद्यार्थियों की बात करें तो ये दोनों ही दिन विद्यार्थियों के लिए मेहनत करने के दिन हैं। आपको अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है, अपनी पढ़ाई पर फोकस करना है, मेहनत करनी है। अगर आप मेहनत करेंगे तभी आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो बस अपनी मेहनत की तरफ आपको ध्यान दें। और चंद्रमा की स्थिति भी आपके लिए ऐसी बनी हुई है कि आपको कड़ी मेहनत के दम पर ही अच्छी जो रिज़ल्ट है वो आपको देखने को मिलेगा। तो समय काफ़ी अनुकूल है, कोई ऐसी स्थिति नहीं है जो आपके लिए अनुकूल ना हो, बस आपको समय का लाभ उठाना है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें ताकि और लोगों तक भी ये पहुंच सके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।